Hello everyone, welcome back to Oliveboard. I am Pooja और आज का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं जो आपका ईएसआई का पोर्शन भी कवर करता है, आपका डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का पोर्शन भी कवर करता है। और आज हम बात करेंगे India Mauritius tax treaty. आखिरकार क्या हुआ है जो हमारा शेयर मार्केट फॉल हुआ है और क्या रीज़न है कि सीबीडीटी को अपने ट्विटर अकाउंट में ट्वीट करके बताना पड़ा कि ये अभी हम पॉलिसी इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं। तो पूरा मैटर हम जानेंगे और बहुत कुछ नया हमें सीखने को मिलने वाला है। ओके, सो लेट्स बिगिन। हमारा टॉपिक है India Mauritius tax treaty and its impact on the foreign capital flow. सबसे पहले हमें Mauritius की लोकेशन पता होना चाहिए। आप यहाँ पर इंडियन ओशियन देख रहे हैं और वहाँ पर एक छोटा सा आइलैंड है Mauritius. बट ये इंडियन गवर्नमेंट के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि मैं आपको बताना चाहती हूँ, पहले Mauritius second highest FPI flow के लिए जाना जाता था India में, मतलब काफ़ी ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट Mauritius से India आता था सेकेंड पोजीशन में। बट 2016 में हमने कुछ पॉलिसीज में चेंजेस किए और आज के समय में Mauritius फोर्थ पोजीशन पे है। ये भी काफ़ी अच्छी पोजीशन है। फोर्थ पोजीशन पे Mauritius देखने को मिलेगा, जहां से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट India में आता है। इतना छोटा आइलैंड होने के बाद भी इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कैसे, जबकि Mauritius का तो अपना कुछ है ही नहीं क्योंकि वो एक छोटा सा आइलैंड है। बट रीज़न ये है, अलग-अलग नेशंस की यहाँ पर शेल कंपनीज हैं। इनफैक्ट India के भी जो इन्वेस्टर्स हैं वो डायरेक्टली India में इन्वेस्ट ना करके एक शेल कंपनी या एक डिफरेंट रूट फॉलो करते हैं एंड Mauritius में जाके India में इन्वेस्ट करते हैं। ऐसा क्यों? उसके पीछे की ये ट्रिटीज़ इंपॉर्टेंट है और इन्हीं ट्रिटीज़ को आज हमें डिस्कस करना है। Okay, so let's begin. First हमारा इशू क्या है, आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन क्या है, वाई इन न्यूज़, वो हम देखेंगे। इसके बाद इम्पैक्ट क्या हुआ है हमारे शेयर मार्केट में, उस पर डिस्कशन करेंगे और हम फिर बैकग्राउंड को भी जानेंगे कि 2016 में क्या Amendment हुआ था और क्या रीज़न है यहाँ पे फॉल होने का। Okay, so first is Mauritius issue begin to haunt foreign investor as a FPI pull out nearly one billion dollar from Indian stock. जैसे ही ये न्यूज़ खबर में आती है, जैसे ही ये चर्चा का विषय बनता है और आप देखेंगे बहुत सारे investor जो कि Mauritius से इन्वेस्ट कर रहे थे India में, उन्होंने अपना पैसा शेयर मार्केट से निकालना शुरू कर दिया और लगभग 8,000 करोड़ रुपीस शेयर मार्केट से विड्रॉ कर लिया गया, which is approximately one billion dollar, जो कि हमारे शेयर मार्केट को 800 पॉइंट्स ड्रॉप कर गया। मतलब हमारे शेयर मार्केट में जैसे ही खबर बाहर आती है वो 800 पॉइंट, 800 पॉइंट हमारा शेयर मार्केट दलाल स्ट्रीट फॉल कर जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि investor, इन्वेस्टर्स को अब चिंता होने लगी है, क्या ये न्यू पॉलिसी हम पे भी इंप्लीमेंट होंगी या फिर हमें यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन मिलने वाला है। तो काफ़ी चिंता का विषय इन्वेस्टर्स को बीच में देखने को मिला। India and Mauritius recently sign an amendment to their double taxation avoidance agreement on the March 7, 2024.
तो Mauritius की कैपिटल अगर आप देख पाएंगे यहाँ पर देखिए, ये है Mauritius की कैपिटल पोर्ट लुइस। यहाँ पर Indian government and Mauritius government के बीच में एक Amendment साइन हुआ था और उस Amendment को सेवन्थ ऑफ मार्च को साइन किया गया था, बट ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को ही ये डेटा रिवील हो गया अचानक से और फिर तुरंत ही आप देखेंगे शेयर मार्केट फॉल होना शुरू कर, कर दिया। अब ये डी टी ए ए क्या होता है इसको हमें समझने की ज़रूरत है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस agreement. पहले हम इन सिंपल वर्ड्स में समझते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, फिर टेक्निकल बातें तो हम कर ही लेंगे। फॉर एग्जाम्पल इसको ऐसा समझिए, मैं एक कोई पर्सन हूँ, ठीक है, और मैं यूएसए में जॉब करती हूँ, इंडियन हूँ बट यूएसए में जॉब करती हूँ फॉर एग्जाम्पल, और यूएसए में मुझे आ, मान लेते हैं कि टेन थाउजेंड डॉलर मेरी वहाँ पर सैलरी है। जब मैं वहाँ से सैलरी लूँगी तो वहाँ की गवर्नमेंट मुझसे कुछ टैक्स लेगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, तो मैं उनको कुछ टैक्स दे देती हूँ। मैंने two thousand rupee two thousand dollar वहाँ पर टैक्स दे दिया। अब बचा कितना amount, eight thousand rupee, eight thousand dollar मेरे पास अब मेरी सैलरी बची है। अब जब मैं India आती हूँ या India में इसे भेजती हूँ तो इंडियन गवर्नमेंट भी मुझसे इस पे टैक्स ले लेती है और इंडियन गवर्नमेंट ने भी थाउजेंड डॉलर मुझसे टैक्स ले लिया। अब मेरी सैलरी कितनी हो गई, सेवन थाउजेंड डॉलर हो गई। मतलब मैं बेचारी जो यूएसए में बैठ के नौकरी कर रही थी और मेरा तो थ्री थाउजेंड डॉलर यूएसए गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट ने टैक्स ही काट लिया। मतलब एक ही सैलरी पे, एक ही असेट पे दो बार अलग अलग कंट्री ने टैक्स इंपोज किया, जो कि गलत है, ठीक है। इसलिए यहां पर यह पॉलिसी लेकर आया गया था डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस agreement. मतलब एक सिंपल असेट पे, एक सिंपल सैलरी पे, एक ही सिंगल पर्सन के असेट या प्रॉपर्टी पे दो कंट्री अलग अलग बार आपको टैक्स इंपोज नहीं करेंगी, ठीक है। I think ये बेसिक बात आपको समझ में आई होगी और इसी में Amendment किया गया है। डन। अभी Amendment को हम डिटेल में समझेंगे, अभी हमने बेसिक कुछ बातें डिस्कस कर ली हैं। अब Amendment क्या हुआ है? Amendment हुआ है पीपीटी, मतलब प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट यहाँ पे क्वालिफाई करना पड़ेगा इन्वेस्टर्स को। एक्चुअली होता क्या है, बहुत सारे US company and other companies Mauritius में जाती हैं और वहाँ पे अपनी शेल कंपनीज बनाती हैं और उसके थ्रू India में इन्वेस्ट करती हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि Mauritius से जब India में इन्वेस्ट किया जाता है तो ड्यू टू दिस agreement बहुत ही लो इंटरेस्ट रेट होता है या फिर आपका कैपिटल गेन जीरो होता है। कैपिटल गेन आपका जीरो देखने को मिलेगा या फिर बहुत ही लो अमाउंट का आपको इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा, तो जिससे कंपनीज को फायदा होता है और कंपनीज अपना टैक्स बचा सकती हैं। तो ऐसा इसलिए किया जाता है। इनफैक्ट इंडियन इन्वेस्टर्स भी डायरेक्टली India में इन्वेस्ट ना करके शेल कंपनी के थ्रू, एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूट के थ्रू Mauritius जाते हैं और Mauritius से फिर India में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि डायरेक्टली अगर वो India में इन्वेस्ट करेंगे तो इंडियन गवर्नमेंट टैक्स लेगी और टैक्स की तो चोरी करनी है, टैक्स तो बचाना है, तो हम Mauritius जाके एक शेल कंपनी बनाएंगे और फिर India में इन्वेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर बोला गया है पहली चीज तो ये, कोई भी investor जो India में इन्वेस्ट कर रहा है थ्रू द Mauritius, आपको प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि जो ट्रिटी साइन हुई है, इस ट्रिटी का अब्यूज हो रहा है। मतलब केवल आप टैक्स बचाने के लिए India में इन्वेस्ट कर रहे हो, आपको पहले तो लीगल पर्पस हमें बताना पड़ेगा, हमारे जो सीबीडीटी हैं उनको आपको बताना पड़ेगा एक्चुअली रीजन क्या है आपका India में इन्वेस्ट करने के लिए। और Mauritius गवर्नमेंट ने भी कहा है, मतलब Mauritius गवर्नमेंट भी क्या इंश्योर करेगी कि जो प्रॉपर रेसिडेंट है Mauritius का वो India में इन्वेस्ट कर रहा है तो ठीक है, कैपिटल गेन जीरो है और सब कुछ बेनिफिट मिल रहे हैं। अब यूएसए का कोई व्यक्ति आके Mauritius में आके India में इन्वेस्ट कर रहा है तो ये तो गलत है। अगर आपको यूएसए में India में इन्वेस्ट करना है तो आप डायरेक्टली यूएसए से इन्वेस्ट करो। तो आपको पहले ये प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा। बात क्लियर हुई? ये Amendment हुआ है। This move raise concern about increase scrutiny on the foreign portfolio investor. अब यहाँ पर जो ऑलरेडी investor है उनको डर लगने लगा कि अब ये Amendment आज से जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उस पर एप्लीकेबल होगा या पुराने इन्वेस्टमेंट पे होगा। हमने तो पुराना इन्वेस्टमेंट कर लिया, क्या अब हमारे ऊपर पेनल्टी लगे जाएगी? तो बहुत सारे कंसर्न रेज होने लगे और इन्हीं कंसर्न के कारण मार्केट से पैसा विथड्रॉ कर, किया जाने लगा और आपने देखा कि हमारा शेयर मार्केट 800 पॉइंट से ड्रॉप हो गया बिकॉज ऑफ दिस Amendment. ठीक है, तो India and Mauritius amended their tax treaty to introduce the PPT. तो आपको पीपीटी क्लियर हो गया है, ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं है, ये आपका प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट है जो अमेंड किया गया है recently. Okay, this means that simply having a tax residency certificate issued by the Mauritius is no longer enough to claim tax benefit under the treaty. क्योंकि आसान हो जाता है जब ऐसे छोटे आइलैंड नेशंस होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल यूके, अगर मेरे पास बहुत सारा पैसा है और मैं यूके में जाके इन्वेस्ट करूं और उनको बोलूं कि मैं आपकी कंट्री में इन्वेस्ट कर रही हूं, आप मुझे रेसिडेंसी दे दो, वो मुझे दे देंगे। तो आजकल ये काम बिल्कुल ईजी हो गया है कि किसी कंट्री की हमें रेसिडेंसी चाहिए अगर आपके पास पैसा है। तो इसलिए केवल ये इनफ नहीं होगा कि आपको Mauritius ने रेसिडेंसी सर्टिफिकेट दे दिया तो आप एलिजिबल हो गए और India में आप इन्वेस्ट करने लगे। आपको यहाँ पे प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट को पास करना जरूरी है और ये कौन लेगा? सीबीडीटी लेगा। क्लियर है? डन? यहाँ तक कोई ऑब्जेक्शन, दिक्कत? चलो आगे बात करते हैं। How does the PPT work? The proposed amendment to the India-Mauritius Double Taxation Avoidance Agreement introduced a principal purpose test required for the foreign portfolio investor and other investor seeking to avail themselves of the capital gain benefit. तो अगर आपको कैपिटल गेन बेनिफिट चाहिए है तो आपको पीपीटी मतलब प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट को क्वालिफाई करना जरूरी है। तो क्वेश्चन ये आता है कि what is the capital capital gain tax और इससे फायदा क्या होता है, हम देखेंगे। This change in the treaty means that benefit of lower taxation are available under the treaty can be denied to investor investing by the Mauritius if one of the primary purpose of the investing uh, in India was to obtain the tax benefit. तो केवल आपका यहाँ पे पर्पस अगर टैक्स बेनिफिट है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है Mauritius से India में इन्वेस्ट करने की।
ठीक है, अगर हम करंट रैंकिंग देखते हैं तो करंट रैंकिंग आप देखेंगे जो हमारा, अ, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आता है, Mauritius फोर्थ पोजीशन पे है, फोर्थ लार्जेस्ट investor है बाय ज्योग्राफी। इसके पहले आप देखेंगे यूएसए, सिंगापुर एंड लग्जमबर्ग आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर, ये क्लियर है। अब डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस agreement क्या है, इस पे मैंने ब्रीफली आपको स्टार्टिंग में ही डिस्कस कर दिया था, एक बार आप पढ़ सकते हैं। The two countries have agreed to a protocol to alter a double taxation avoidance agreement stating that tax relief cannot be more the indirect benefit of the resident of the another country. ये क्या होता है, जैसा कि मैंने बताया, ये अवॉइडेंस करता है डबल टैक्सेशन को, मतलब सेम असेट पे सेम प्रॉपर्टी पे आपको दो बार टैक्स देने की जरूरत नहीं है। क्लियर। अब इस agreement को जब साइन किया गया उसके बाद 2016 में आप देखेंगे Amendment हुआ। ठीक है, 2016 में आपको Amendment देखने को मिलेगा। अच्छा, इस agreement को कब साइन किया गया था India और Mauritius के बीच में? तो 1983 में इस agreement को साइन किया गया था एंड 2016 में पहली बार यहाँ पर agreement हुआ था। और इस agreement में क्या कहा गया था कि जो कैपिटल गेन टैक्स है, पहले तो दोनों कंट्रीज की तरफ से जीरो था, जीरो आपको कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ेगा। और 2016 में जो Amendment किया तो Mauritius की तरफ से तो जीरो है, लेकिन India ने बोला कि हाँ, हमें कुछ अमाउंट में आप कैपिटल गेन टैक्स दोगे। ये छोटा सा Amendment हुआ था, जिसके बाद हमारे यहाँ पे जो, अ, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है Mauritius का वो ड्रॉप हुआ था। पहले सेकंड नंबर पे आता था और अब ये फोर्थ नंबर पे आ गया है, क्योंकि कैपिटल गेन टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया था इंडियन गवर्नमेंट ने। तो before 2016 the DTAA between India and Mauritius allow investor based in Mauritius to be taxed on their Indian investment at the lower rate applicable in either country. ये बहुत ही लोअर रेट लगता था या फिर आपको कैपिटल गेन टैक्स देना नहीं पड़ता था, तो जिससे बहुत सारे investor हुआ करते थे और वो India में इन्वेस्ट, इन्वेस्ट किया करते थे क्योंकि आपको टैक्स बचाना है। क्लियर है। अब यहाँ पे ये गोल्डन एज मानी जाती है। 2017 में जब Amendment फोर्स में आया, 2016 में Amendment किया गया और 2017 में ये Amendment फोर्स में आया। उसके पहले का जो पीरियड है, मतलब 1983 से लेकर 2016 तक का ये जो पीरियड है, इसको गोल्डन एज माना जाता है Mauritius की हिस्ट्री में। क्यों माना जाता है? क्योंकि यहाँ पे आपको कैपिटल गेन टैक्स नहीं लग रहा था और ग-, गवर्नमेंट ऑफ India ने अब कैपिटल गेन टैक्स लेना स्टार्ट कर दिया और India में कैपिटल गेन टैक्स लगभग 10% लॉन्ग टर्म के लिए लगता है और Mauritius में जीरो है। क्लियर? तो ये फायदा यहाँ पर, अ, पर्सन्स को हो रहा था जो India में इन्वेस्ट कर रहे थे, कहाँ से? Mauritius से। कैपिटल गेन टैक्स क्या होता है? आप जो भी कमाई करते हो, आप किसी भी प्रॉपर्टी को परचेस करते हो, आप सेल करते हो, असेट जिसमें आपको गेन होता है उस पर आपको टैक्स देने की जरूरत होती है, जिसे हम कैपिटल गेन कहते हैं। Capital gain tax in India is the tax imposed by the government on the profit Earn from the sale of the certain asset such as the stock, bond, real estate and other investment. तो उस पर आप अगर आपने एक शेयर खरीदा है, मान लेते हैं सौ रुपये का खरीदा है और कुछ समय बाद उसकी वैल्यू हो गई टेन थाउजेंड रुपीज़, तो आपका ये जो गेन हुआ है उस पर आप टैक्स दोगे, इसे ही हम कैपिटल गेन टैक्स कहेंगे। और India में अगर शॉर्ट टर्म के लिए देखा जाए तो थ्री टू फोर परसेंट होता है और लॉन्ग टर्म के लिए अप टू टेन परसेंट आपको कैपिटल गेन टैक्स देखने को मिलेगा। और Mauritius में या तो ज़ीरो है या तो बहुत ही लो है, इसलिए मैक्सिमम जो investor है वो Mauritius से India में इन्वेस्ट करते हैं। जब ये Amendment लाया गया था 2016 में और 2017 में जब ये फोर्स में आया तो कहा कि पुराने जो इन्वेस्टर्स हैं उनमें कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, जो पहले था वो सब सही है, अब जो नया इन्वेस्टमेंट होगा उसमें हम कैपिटल गेन टैक्स लेंगे। तो तब तक सभी investor शांत थे, खुश थे, चलो ठीक है, पुराना कोई भी डेटा कुछ भी हमने नहीं किया। लेकिन अभी जो हमने Amendment लेकर आए हैं तो उसमें investor में इन्वेस्टर्स जो है उनको यही है कि यहाँ पर जो नए इन्वेस्टमेंट है उनके लिए पीपीटी टेस्ट होगा या हमारे लिए भी है जो पुराने इन्वेस्टर्स हैं, क्या हमको भी पीपीटी टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा? अगर हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तो क्या हमको पेनाल्टी देनी पड़ेगी? तो ये सारे कंसर्न मार्केट में चल रहे हैं और यही रीज़न है कि बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने मार्केट से पैसा उठा लिया, वापस ले लिया। क्लियर हुआ? अब यहाँ पे क्या फ़ायदा था DTA between India and Mauritius, और आपको समझ में आ ही चुका होगा कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा था जो लोग भी Mauritius से India में इन्वेस्ट कर रहे थे। आप अगर एफपीआई इन्वेस्टमेंट देखेंगे फ्रॉम Mauritius, वो आपको 4.19 लाख करोड़ रुपीस देखने को मिलेगा, which is sixty six percent, which is six percent of the total FPI. जितना हमारे देश में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट आया है उसका सिक्स परसेंट Mauritius से आया है, which is 4.19 lakh crore rupees, जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है। ठीक है, अभी जो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस agreement है ये कौन-कौन सी कैटेगरीज को कवर करता है कि आपको इन इन सेक्टर्स में डबल टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, मतलब अगर आप Mauritius में काम कर रहे हो तो India में आपको टैक्स नहीं लेगा अगर आपने Mauritius में टैक्स दे दिया है। जैसे कि services, salary, property, capital gain and saving fixed deposit accounts, ये सारे फायदे थे। ठीक है, और ये Amendment 2017 से एक्ट में आया था। अभी जो नया Amendment हुआ है उसमें आपको पीपीटी टेस्ट लेकर आया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकम टैक्स India ने यहाँ पर मैसेज करके बताया है कि केवल अभी हमने यहाँ पर कंसर्न रेज किया है, अभी नोटिफाई नहीं किया है कुछ भी कि हम ऐसा करेंगे। तो ये भी एक मामला बीच में आया है। The income tax department on April 12 said that the amendment India Mauritius protocol on the double taxation avoidance agreement is awaiting ratification and notification by the department. अभी इसका ratification and notification बचा हुआ है, केवल अभी हमने Mauritius में जाके डिस्कशन किया है, क्योंकि अचानक से जब शेयर मार्केट फॉल होने लगा तो गवर्नमेंट सोची अरे ये क्या हो रहा है, मुझे तो रोकना पड़ेगा। तो तुरंत उन्होंने फिर जैसे ही डेटा बाहर आया और उन्होंने कुछ देर बाद ही ये मैसेज भी पब्लिक डोमेन में ला दिया। I think आपको ये पूरा मैटर समझ में आया होगा कि आखिरकार ये ट्रिटी agreement क्या था, किस तरीके से टैक्स बेनिफिट हो रहे थे और ये आपका पीपीटी टेस्ट क्या है।
और अभी ये जानना ज़रूरी है और आगे शायद पता चलेगा कि 2017 के बाद के जो इन्वेस्टर्स हैं उनको ये टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा या 2017 के पहले के इन्वेस्टर्स को भी क्वालिफाई करना पड़ेगा या 2024 से जो नए इन्वेस्टर्स होंगे उनको पीपीटी टेस्ट देना पड़ेगा। अभी ये कुछ भी डेटा रिवील नहीं हुआ है। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आपके साथ फिर से कनेक्ट होंगी। तब तक के लिए take care and bye bye.